रेवाडी में दो अफ़ते के लोकडाउन के बाद सरकार के दिशा निर्देश पर जिला परशाशन ने दुकानदारों को सुबह 7 बजे से 12 बजे तक दुकाने खोलने की अनुमती देकर उन्हें रहाक तो जरूर दी लेकिन इस दोरान बजारों में बेकाबू भीड देखकर तो ऐसा लगता है कि सरकार और परशाशन एक बढ़ फिर रेवाडी में करोना विस्पोट होने का इंतिजार ही कर रहा है लोगों और दुकानदारों ने कहा निश्चित रूप से रेवाडी में हो सकता है करोना विस्पोट बचना है तो बजारों का समय बदला भी एक मातर विकल इस संदर में दुकानदारों और इस्थानी गराकों ने कहा कि परशाशन ने दुकाने खोलने का समय साथ से बारा रखा जो ठीक नहीं है क्योंकि 9 वजे से पहले तो गराग घर से निकलता ही नहीं और खरीदारी के लिए समय की कमी के कारण बजारों में भीड बढ़ जाती है उन्होंने परशाशन से अपील की की बजार खुलने का समय 9 से 2 कर दिया जाए ताकि भीड नहीं हो और मामारी बढ़ने का अंदेशा भी कम हो सके अब क्या खाएंगे इस बाजारों उपड़ की बेड को देखा है जी सरकार का छूट देना बिल्गुल भी जाएज नहीं है अब हो सकती है बट अभी एकोनोमी को अगर देखे तो गवर्मेंट भी एकोनोमी के परपस से बहुत अच्छे से सोच रहे है इसलिए वो यह डिसीजन ले लिए स्टैफ ले दिया है अधरवाइस तो गवर्मेंट के अपकोस होना चीजिए टाइम चीजिए टाइम चीजिए बढ़ाना चाहिए मेरा नाम देश कुमार रजी क्या कहेंगे यह जो बजारों में लगए तार भीड बढ़ रही है और सुबह साथ से पारविट तक समय बजार करें यह जो साथ वाड़ा समय रखा है वो पब्लिक को सूट नहीं करता है नहीं तो दुगंदार को सूट कर रहा है फैस वह क्यों कि बैखा है मत्युश्가요 नो से लेके चार बें कर सूट क्योंक्ति के आप देख रहे जो बजार में कि नीदु ब्लडी हो जल्दी करो कि बारा बच्धे कें बारा बच्झेंगे commence देखो भीड भाड तो जैसे कि आपको पता है कि सोशल डिंस्टेंसिंग होनी चाहिए लोगों को एक जगे एकत्रित नहीं रहतना चाहिए ताकि वह भीड भाड में आपके ये करोना वाइरस ज्यादा फैलेगा ठीक है और जब तक बहुत जरूरी ना हो घर से बाहर निकलना तब तक आप मार्केट अवोइड कीजिए अचन बहुत ही ज़्यादा चुरूरी है जैसे कोई दवाईये है कोई मरीज है उनके लिए आप चले जएए या थोड़ा बोटा राशन के लिए लेकिन अन्नेसेसरी आप मार यही संदेश नेगा